Hello good evening my dear students, आपका स्वागत है हमारे चैनल English Blaster में। मैं राजवीर सिंह राठौर, आपका English ट्रेनर। आज आपके लिए फिर से एक important video लेके आया हूँ जो कि काफ़ी important है हर एक एग्ज़ाम के लिए, चाहे वो एग्ज़ाम बोर्ड का हो चाहे वो एग्ज़ाम किसी कंपटीशन लेवल का हो, उसके लिए काफ़ी important टॉपिक है आज का हमारा Antonyms. Antonyms का मतलब क्या होता है? Antonyms का मतलब होता है उल्टे शब्द, जैसे दिन का रात, अच्छा का बुरा, छोटा का बड़ा, ये उल्टे शब्द के बारे में पढ़ेंगे जो कि English में है और ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, है ना। तो इस टॉपिक को आज हम अच्छे से क्लियर करेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि इसको याद नहीं करना पड़ता बच्चों, इसको देखना पड़ता है बार बार। ये याद होगा नहीं आपसे, आप कितना भी रटोगे, रट के इसको नहीं समझा जा सकता है, इसको रिवाइज से समझा जा सकता है। आप जितनी बार इसको पढ़ेंगे, जितनी बार रिवाइज करेंगे इसको, तब जाके ये अच्छे से आप समझ पाएंगे। ठीक है बच्चों, चलिए देखते हैं आज का हमारा Antonyms. अ, हमारा पहला वर्ड है, इससे क्या होगा बच्चों, आपका वर्ड भी बहुत अच्छा, वर्ड पावर अच्छा हो जाएगा। ज़्यादा नहीं, दस बारह ही हैं, और मैं एक वीडियो में दस बारह इसलिए कराता हूँ कि बच्चों को बोरिंग ना लगे कि बहुत सारा है, कैसे याद होगा। ठीक है, पढ़ना भी सीखेंगे। बेनिफिशियल, बेनिफिशियल का मतलब क्या होता है? बेनिफिशियल का मतलब होता है लाभदायक, है ना। लाभदायक क्या होता है? लाभदायक, लाभ वाला चीज़, बेनिफिशियल है, नहीं कहते ये चीज़ बेनिफिशियल है। तो बेनिफिशियल का उल्टा क्या होगा? लाभदायक का उल्टा हानिकारक वाला चीज़ है ना, तो इसलिए इसको हम बोले हार्मफुल। देखिए इधर हम हिंदी मीनिंग इसलिए नहीं लिखे क्योंकि आपको पता है लाभदायक का उल्टा क्या होगा, हिंदी में तो आपको पता ही है, इसलिए हम सिर्फ English लिखे हैं क्योंकि यहाँ पे हिंदी मीनिंग अंडरस्टूड हो जाता है, आपके समझ में ऑटोमेटिक आ जाता है, इसलिए। तो बेनिफिशियल का Antonyms क्या होगा? हार्मफुल। नेक्स्ट है हमारा बैरन। बैरन का मतलब होता है बंजर, जो ज़मीन होता है बंजर, ठीक है। तो बंजर का अपोजिट क्या होगा? बंजर का Antonyms क्या होगा बच्चों? फर्टाइल, उपजाऊ, फर्टाइल क्या होता है? फर्टाइल। नेक्स्ट वर्ड है हमारा बिगनिंग। बिगनिंग का मतलब होता है प्रारंभ, शुरुआत, है ना, बिगनिंग। तो शुरुआत का उल्टा क्या होगा? एंड, मतलब समाप्त, खत्म। नेक्स्ट है हमारा बार्बरिक। बार्बरिक का मतलब होता है असभ्य, असभ्य, है ना, असभ्य। और इसका उल्टा क्या होगा? सिविल। सिविल का मतलब सभ्य, ठीक है। नेक्स्ट बून। बून का मतलब होता है वरदान। क्या होता है? वरदान। और वरदान का उल्टा होता है श्राप, तो इसी को हम बोलते हैं बेन या कर्स। बेन या कर्स का मतलब होता है श्राप। नेक्स्ट है हमारा बेटर। बेटर का मतलब होता है बहुत अच्छा, है ना, बहुत बेहतर। उस तो इसका अपोजिट हो जाएगा वर्स, मतलब बहुत बुरा, बहुत घटिया बोल सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा चीयरफुल। चीयरफुल का मतलब होता है खुशी, प्रसन्नता। क्या होता है? प्रसन्नता, ठीक है, चीयरफुल प्रसन्नता। और इसका Antonyms होता है ग्लूमी, है ना, अप्रसन्नता, ग्लूमी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कॉनकोड। क्या है? कॉनकोड, कनकड, कनकड पढ़ते हैं, कनकड। कनकड का क्या होगा? डिस्कड। कनकड का डिस्कड, या इसको हम डिसएग्रीमेंट भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? डिसएग्रीमेंट।
इसका एंटोनिम्स बेटा क्या होता है? कॉनकॉर्ड का एग्री में एंटोनिम्स होता है डिस्कॉर्ड, या इसको हम बोल सकते हैं डिसएग्रीमेंट। ठीक है, इसकी हिंदी मीनिंग होती है सहमति या एकता। नेक्स्ट है हमारा कॉम्प्लिकेटेड। कॉम्प्लिकेटेड, कॉम्प्लिकेटेड का मतलब जटिल, है ना, पेचीदा बहुत, है ना, तो इसको हम क्या बोलते हैं? सिंपल। इसका एंटोनिम क्या होगा? सिंपल। कोई चीज़ जटिल है, बहुत पेचीदा है, और उसका एंटोनिम क्या होगा? सिंपल, एकदम साधारण है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा कॉटियस, या कॉटियस तो कॉसिस इसको पढ़ते हैं, या फिर इसको कॉटियस पढ़िए, कॉटियस। कॉटियस का मतलब होता है सावधान, सतर्क। क्या होता है? सतर्क। और इसका जो एंटोनिम्स होता है वो होता है नेग्लिजेंट। क्या? नेगली, नेग्लिजेंट, नेग्लिजेंट होता है इसका एंटोनिम्स। नेक्स्ट है कॉन्सेंट। कॉन्सेंट का मतलब होता है सहमति। क्या होता है? सहमति। कॉन्सेंट मतलब सहमति, और इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? डिसेंट। क्या? डिसेंट, असहमति, है ना, इसका एंटोनिम्स होगा डिसेंट मतलब असहमति। नेक्स्ट हमारा कन्फेस। कन्फेस का मतलब होता है स्वीकार करना, एक्सेप्ट करना, कन्फेस। और इसका एंटोनिम क्या होगा बच्चों? इसका एंटोनिम होगा डिनाई। क्या पढ़ते हैं इसको? डिनाई। क्या पढ़ते हैं? डिनाई। ठीक है बच्चों, डिनाई पढ़ते हैं, इसका मतलब अस्वीकार करना हो जाएगा। लास्ट है हमारा कंपेयर। कंपेयर का मतलब होता है तुलना करना। क्या करना? तुलना करना। और इसका जो एंटोनिम्स होगा वो होगा कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रास्ट। क्या? कॉन्ट्रास्ट। क्या होगा? कॉन्ट्रास्ट। कंपेयर का कॉन्ट्रास्ट। आप इसको अच्छे से एक बार, एक दो बार पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आपके दिमाग में ये बातें आ जाएंगी। ये चीज़ें हार्ड नहीं है, क्योंकि कोई भी चीज़ बिना पढ़े तो होगा नहीं। अब जब तक नहीं पढ़ेंगे तब तक नहीं हो पाएगा, इसलिए आप वीडियो को अच्छा से देखिए, अच्छे से पढ़ें, है ना, और इसको बार बार रिवाइज करें, तब जाके ये थोड़ा बहुत माइंड में रहेगा। आप एग्जाम में क्वेश्चन देखोगे और टिक करोगे। ठीक है बच्चों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारा सहयोग करें। दैट्स ऑल। जय हिंद, जय भारत।